नमस्कार मेरा नाम ज्यानिश्च्च्वर है और आप देख रहे हैं खबरों के पीछे आज खबरों के पीछे का एपिसोड नमबर है 132 आज तो मुझे कहानी सुनानी थी डॉन अप किड्नेपर्स अजय सिंग की जो देश भर में घुम घुम कर अपरन करता है फिलाल जेल में लेकिन यह कहानी अब आपको हम कल सुनाएंगे क्यों कल सुनाएंगे क्योंकि आज आज आपको हम सीधी जुबानी सुनाने जा रहे हैं रभी रंजन सिंग की उर्फ डिम्पू सिंग की जिने इस अजय सिंग गिरोह ने श्वैम अजय सिंग ने 22 जनबरी 2015 को गया के फोर ल किड्नेप कर लिया था और किड्नेप भी कैसे किया फॉर्चुनर गारी भी तेज जा रही थी पीछे से इनोबा आई उस पर लाल बत्ती लगी थी बाद में शायरें बजने लगा जब इन्होंने साइड दिया तो आगे आकर गारी खरी हो गई और सबों ने अपने को इंट इंटेलिजेंस बीरो देश भर में जाज कर रही है और आपके बारे में गलत सुचनाय हैं इस तरीके से इंटेलिजेंस बीरो के प्रहरीकारी बनकर किन्पिंग हुई और फिर 37 दिनों तक 37 देश तक एक ही ठिकाने पर इन्हें रखा गया फिरोती देखर छुटे फिरोती देने के बाद आजैसिंग का पता भी सब कुछ चलिया लेकिन पुलिस ने कुछ नहीं किया तो यह पूरी कहानी बिल्कुल फिल्मी है और आपको समझ में आएगा कि यह अजैसिंग गिरो कैसे राह चलते लोग को किड्नैप कर लिया कता था हमने पंकज गुपता रॉक्ट 2015 में हुए अपहन की पूरी कहानी आपको शुनाएंगे कि कैसे वे किड्नैप किये गए कहा रखे गए बाद में कैसे छुटे और फिर क्या हुआ तो सीधे सुनिए रभी रंजन सिंग से जो मेरी बाचित हुई है मेरा नाम ग्यानिश्वर हुआ पटना से खबरों के पीछे से बोल रहा हूँ नमस्कार मैंने आप से बाचित करने की पाहल इसलिए करी क्योंकि मुझे याद है कि 2015 में गया के फोर्लेंड पर आप मूल लूप से संबेड़क हैं ठिकदारी का काम करते हैं सासाराम में रहते का उस गिरों ने आपको फॉर्चूनर समेट गया फोर्लेंड पर किड्नैप कर लिया थे मेरी जांकारी सही है जी कैसे क्या हुआ था कुछ हियाद करें मुझे लगता है वह वक्त था जनवरी 2015 का आखरी हफता था या कुछ ऐसा ही था जनवरी 2015 देट था अच्छा क्या हु अच्छा तीक है तो मैं उनके यहां चाय पीने के लिए सुबह सुबह रूख गया मैं अपने सासा राम पत्रफ निवास हस्तान से मैं शाड़े पांच पौन छे में निकला था जी जी और मैं का रिबन वहां साड़े साथ बचे तक पहुंच गया था घाटी जी वहां से च अच्छा जिसका नाम भूल रहे हैं हम थीक है ठीक है कोई बात है हां तीन लोग हम लोग थे जैसे हम घाटी चड़ रहा थे पीछे से एक लाल बत्ती लगी हुई नोभा गारी दिखाए थी सुबह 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 8 बच के 20 मिनट ए 30 मिनट हो रहा था अच्छा अच टो थी नोभा गारी दिखाए दी तो हम तो खुप कोई होंगे अधिकारी जाय कोई मंतरी होगा हम साइड देंगे शाई बात है चल रहा था तब तक पीछे से व्टर बजा दिया लोगों ने आपी ड्राइब कर रहे थे कारी को मैं एक सेयल्फ ड्राइब कर रहा थे स्पी कि स्पिड था जी जी आरून लोगा भी था तो हम पिछे से होरन दबाया होरन दबाने कब दो दबा दिया अच्छा फुटर बजाया गाड़ी में जी फुटर बजाने कब करके साइड दिया उसको भाई चले जाओ तो नचूरल है कि कोई हुटा हुटर बजता है तो आदमी साइड देता है कि चले जाब लग हैं तो कुछ हमको फिर आगे जाके कहिंची करके मेरा गाड़ी रुकवा लिया अच्छा और गाड़ी रुकवाने कबाद उसमें से कामांडो का ड्रेस में थे ओख यह जिसमें कमांडो लगा हुआ था और गाड़ी की नंबर प्रेट रख यह आपने गाड़ी से तो डिली नम्म्पर गाड़ी थी उसमेच गोंगिन टुद्भीन डुरुट्डिया का लोग ला ती झीर आया लोग मेंदेपास सुमें क्या बोला कि नहीं चेक करेंगे मेरे सपी से बात करेंगे ना मेरे अट झी लगा हूं मेरे अटस इस टायम सब्हें कुछ वाहा हुआ कर तो जैसे ही मैं मोबाइल सोचा कि लगाऊ उन पर मेरा मोबाइल चेन का ओफ कर दिया आप लोग को पता नहीं है आने वाले हैं आपके बारे हम गलत खबर हैं हम लोग जाच के लिए निकले हुए हैं अच्छा गलत हैं ही नहीं हम तो फिर बोला कि उतर ये गाड़ी में से मोगाइल आपके बाद मेरे ही गाड़ी के पीछे डिक्की में हमको डाल दिया विच सीट से और अब खूद एक उसमें से उतरा जो पुलिस के ड्रेस में था बिहार पुलिस के ड्रेस में था और उगाड़ी चलाने लगा और अजयाय सिंग खूद इनोभा चलाने लगा यह तो बाद में आपको मालूम हुआ हुआ हम तब जो चला रहे पैठे हुए थे अपने अधिकारी पन के अनुभा में हाँ हूँ इनोभा चलाने लगे लगा पिर एक पेट्रोल पंपर गाड़ी में डीजल नहीं था हम लोग तो उसमें आपको बेहुस नहीं किया था पीछे डाल दिया था टिकी में अच्छे यह कहा लिया हुआ पेट्रोल डीजल कहा बराय हुआ डीजल लिया है बारा चटी भारत पेट्रोल के पंप अच्छा ठीक है हाँ वहां लिया डीजल और वहां उतर के गाड़ी में से आया और पंप वाले के सामने पीछे देखा बोला कि देख रहो कि इसका आख देखो इतम भूद बड़ा क्रिमिनल है कैसे देख रहा है हम ही क जोड़ा है है और चार लोग को भी ठैल है गाड़ी में यूद्ध बेहोस हो अच्छा हां हमको इतना याद है कि हम को डोभी से हमको पटना रोड में गुझाया बिल्कुल मेरा एड्रेस पुरा समझ लिया हुआ आदमी और समझने के बाद दोभी से पटना उसको लगा कि इधर से ले जाएंगे तो हो सकता है कि इसको सब पठना पहुंचा दिया हम बोले कहां पुष्टाच करो तुम लोग चल्दी पुष्टाच करो हमको चाने दो हमारे घर के लोग पेचेन हो जाएंगे तो हमको एक फैट गर्दन पर मार दिया अच्छा हां और उसके बाद रुमाल में कुछ रखा था उसको सुंगाने लगा वेल्ड है से लेज रुट नहीं ले जाएगा वह सच्छ सच्छ वाल है वही पुष्टाच करेंसे कोई ठाना ले जाएगा वहां पुष्टाच करेंगा लेकिन ये गाड़ी जब पकड़ी वेली रोड से पार होने लगी सकुनाम और तरफ नापोर तरफ हम फिर बेहोस ओगा हम को सुगा दिया रूमाल तो हमको बेहोसी के हालत में हम लोग राता राती पहुँचा दियाई हमको तो पता भी नहीं चला कहां पहुँचाया है लेकिन जब योग पेपर पढ़ रहे थे नूज़ पेपर तो हम देखे कि लखनओ का एडिशन है हाँ एडिशन की पेपर पढ़ रहा है और पेपर रूम मे नहीं ला रहा था हम लोग के रूम में अच्छा हाँ दरवाजा थोड़ा सा कुला था वो बाहर पेपर पढ़ रहा था हम देख लिए अच्छा अब फिर भी हमको नहीं पता रहा है कि आपका पहरण हुआ है हम बार बार करें कि भाई जिससे आपको पुस्ताज करवाना है कर तो फिर हम अपने तीन दिन के बाद हमको चार दिन के बाद गोला कि आपका पहरण हो गया है अच्छा हमारे साथ है इसा कैसे हो गया जी हम तो किसी का कुछ बिगाड़े नहीं है नहीं किसी का साथ हमारा को यह थी है तो नहीं नहीं अपका पहरण हो गया है आप घर का नं नमबर ना दिया दे करके अपने थोटे भाई का नमबर दिया कि मेरे पापा को पर लैसिस अटेक कर गया था तो हमको लगे कि इनको हाड़ूट अटेक कर जाएगा जे और वहीं से सुरू किया ही लोग फिरौती का अच्छा जगा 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 चेंज करके जाके फोन करें स्टार्ट किया अच्छा थीक है हां कमी मंग रहत थे अपनी आफ लगे करते करते कहां से फोन करता थे जगा बदल के करता था तो अबहु से किया था अच्छा हां लास्ट में खुद ही आज जिस दिन लाश्ट फाइनल इन लोको डील होने वाला था मेरे घर के लोगों से हाँ हाँ आजये सिंग खुद जाकर मोबाइल से बात किया था अच्छा कहीं दूसरे जगा जा करके हाँ दिन भर के लिए गया था आया था बोर में जब मैं छूट करके आया तो पता चला कि खुद आया था गया अच्छा खुद गया और उसके बाद यहां एक साधी एटेंड किया था करके गया में अच्छा किसके यह हमको नहीं पता चला था अच्छा ठीक है यह किसे मालूमा कि साधी एक यह हमको पता चला कि गया आया था यह पचीस जनवरी को लंब संप अच्छा ठीक है और वहां करके किसी साधी में टेंड किया था हमको बताने वाले बताया दूसरे लोग अच्छा हमको छुटने के बाद तो लास्ट में बाद में उतर पर देश से ही कहीं दूसरे जगह से मेरे भाई से लास्ट डिलिंग किया और डिलिंग करने के बाद बोला कि तुम कल बताएंगे तुमको डेट है बता रहे हैं इस डेट को तुम तुम फोन जाएगा तुमको और तुम अपना पैसा तयार रखो सब हजार हजार का नोट रखना हजा मेरे उसके नजर में दो आदमी थे लेकिन हमारे तरफ से पांच छे आदमी अच्छा कितने कितने दिन टक है रहा है अच्छा और इन लोग को ड्रेस कोड़ बता दिया था अच्छा कि आपको टी शाट और इकलर का जीन्स और इस कलर का कैप पहनना है और जेनरल बोगी में चलना है अच्छा कौन सी ट्रेंज में यह अच्छा ठीक है और लखनाओ में ही पैसा वहां पर प्रेटफारम के बाहर लिया था लिया था कोई पार्क है वहां उसी पारक के पास लिया था जो मेरे साले थे उसको यह नहीं पाचानता था तो पहने हुए थे ट्रेक सुट उन से पूछ रहा है कि कौन से ट्रेन आई तो कहां से आप आए हैं उसको सख हो गया भाई भी आज में उत्रा है हम लोग बैडविंटन खिलाड़ी है अच्छा वो लोग बैग में जो गया था पैसा उला उसमें जीपियस लगा हुआ था अच्छा ठीक है अच्छा इतनी होसियारी आपने कर ली थी परिवार के लोगों ने परिवार के लोगों और पूलिस ने भी लेकिन लेके चला जाएगा अच्छा लग इधर पूझ रहे थे जारखन्ट बंगाल नेपाल बिहार इधर खोज़ रहते इतल उत्तर पर्दिस लेके चला गया था अच्छा हां हां और वहां पैसा लेके आया पैसा उसा सब हुआ उसके बाद हम लोग को उसी रात में गाड़ी में बांध गए और निंद की गोलिया दे करके अचा फ़िर शे बाइधा ? अचा पिर से मतलब अचा आपको इसे किस फोर पर रखाता था था ख काने की अचा ठीक था था यारा धी नींध के गोलिया चता था एक कमरा में हम लोग लगी वुए थी झारियर कि टीवी लगी हुई थी है और उसे वर्ल्ड कप मैच आने वाला था और उसके जो थोटे गुर्गे थे उनलों को वर्ल कप मैच देखना था अच्छा अब जांग बोला कि कैसे आएगा इल मैच इसमें तो बक्स नहीं अब आफ नहीं था नहीं था उनलोग पेंट ड्रायम में शिर्फ गाना लोड कम ल जो लोडिंग करने के लिए लोग दे जाता था, आता था, और जब बोला गया कि आप एक तार का जोगार कर दीजेगा, तो DTH हम लोग connect कर देंगे, मेरा छोटा भाई बोला, तो उसमें एपार्टमेंट में से ही, टीवी का केबल वायर का वायरिंग था कबारा सब, अच्छा और वा कबार के उसको टीवी में जोडा गया और बाहर खड़की में जोडा गया, अच्छा, हम लोग को दरवाजा तरफ नहीं जाने देता था साब, बलकोनी तरफ, उसमें उलोग जोड़ा और भरकवान के देया से आ गया, सब मर्द ही रते थे, कोई महिला नहीं रते थे और वहां हत्यार वर्दी सब दुसरे कमरे में हम लोग इतना डिरवाया जाता था कि जिसका को परिवार बाल बच्चा को मार दिया जाएगा किसी को कुछ बताईएगा तो पुरा मतलब एक महिना छे दिन हम लोग को पुरा परतारित किया गया था थीक है खम तो अब अभु रहाइग क्या हम लोको रात में है कि छोड़ने के टाइम फरचो नर्ण में ही मेरे फरचूनर मैं हाओ पीछे कमनल इचा कंबल ढूंबल और पीछे दिके मेंद्डेया और बैठाने के बाच हम लोग के आंख भंधysg और हम लोग को कानपूर और उनाव के मतलब उनाव के रास्ते में छोड़ गिया जहां पर बजरंग बली का मंदिर था एक रूप पर चुनर्स उतार के बोला कि देखना भी नहीं है पीछे नहीं तो गोली मार देंगे अच्छा हां तो हम लोग अपने डर से देखे भी नहीं हां सनी वार दीन था हम लोग तुरण तो इंपद्रंग बली के मंदिर में गए गोड़ लागे और आगे बड़े एक टोलना का थी जहां से हम लोगों ने एक ट्रक पर बैठ करके कानपूर तरका है अच्छा आपके प कानपूर तो अपने घर फोन किये लोग उसी दिन आया ही थे पैसा देव करके सब लोग सोय थे अच्छा तो जब फोन आया तो फोन बजा तो उठाए लोग अज्ञान नमबर हम बोले कि हम बोल रहे हैं तो हम लोग वहां से टैक्सी किये और कानपूर से हम लोग चल दिया और ही लोग इधर से गये हम लोग को इलाहाबाद दोनों मतलब परिवार से हम लोग भेट हो गया अच्छा हम लोग घर आने के बाद अपना डरे सामें थे कुछ दिन तक मेरा मारा तवियत बहुत खराब हो गया था अरनिया का प्रेशन करा है लेकिन हम को पता करना था कि आदमी है को पुलिस ने कोई करवाई नहीं करी जब आपको इतना तो जान गया थे कि गुम्ती नगर है और यह कोई एपार्टमेंट है पुलिस करवाई नहीं कुछ नहीं कुछ पुलिस सो गई उसके बाद हम ही को ले जा करके बलड टेस्ट किया लोग रात में हमारे घर लोग बोला कि चलिए मैं बलड टेस्ट करवाना पड़ेगा आपका पतला नासा उसा का गोलियत दिया नहीं है सासा राम सादर होस्पिटल में हम लोगा बलड लिया गया अच्छा हां हां उसके बाद फिर हम लोग गए 164 के ब्यान देने तो हम लोग तो बहुत डरे हुए थे तो वहां से पुलिस हम लोगो घटनास तर पले गई अच्छा थी कहा हम लोग को लाकर करके सरगाटी कोट के पास पूलिस कोई एक्सन नहीं है उसके बाद कोई एक्सन नहीं हम फिर अपने सुत्रों से पता करना चालू किये हमारे जितने लोग थे कि भाईया जब हम ल लोग रखा था तो हम लोग चला जाए हम उसके बाद कुछ करना है आप लोग अस्थिर यह सब कुछ होगा अच्छा भगवान के दया से उसको पगला कुटा कटा था करके गया डॉक्टर दंपत्ति का पहरण कर लिया अच्छा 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 पंगज गुपता का एक महीं 25 मतलब दढ़ना करीव चार मेहने के बाद तीन सारी मेहने के बाद हम तो चोड़ा अधिक है तो कर लिया कर लिया तो परशास्वन को तो पूरह मैंच हो गया हमारे सामें में मुझ्व पंत्री हुआ करते हैं घूजप अबत अप्र सिहकुमार जी आगए चैनी हम एकशन में आगए एक्शन में आगए तो मेरे घर अ घ्यान में पर टोटाछर्व और के परसाफाशन पताई य। लोग का दबाओ पढ़ने लगा उनके मैडम भी तो मैडम भी थी और डी गाड़ी के साथ उनको लेकर चला गया हम लोग को सुबा शुबा फून कर रहे थे जिस दिना पहरान हुआ उस दिन सुबा सुबा हमारे भाई को फोन कर रहे थे अजयाई शिंग उस टैम डिया स्पी ज़ी में लेकिन लोग भाई मेरा नहीं उठाया क्योंकि फिर था फिर हमारे एक रिलेटिव है फोन कि यह पिए कि तुम लोग फोन कर रहे हैं तो हम पर तो नहीं आया है नहीं रीसीप आ रहा रहा है जी लेके खांगी। तो ऐसा हुआ है अब उसको कर देना है धर पकड़ लेना है तो हम बोले कि तो बहुत अच्छा हो गया फिर हमारे घर पर करीबन तीन-चार वज़ तक उस टाइम हम लोग पटना जोन के आई-जी हुआ करते थे हाँ सब लोगों चले आए हाँ हम को सुरक्षा देने की बात हुई हमारे पुरे पुरिवार को सुरक्षा देने की बात हुई हाँ हम लोग मदद किये हुआ है तब तक आप पता कर लिया देखिए हाँ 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 अच्छा हाँ लोग तो दूसरे जैसे की जिस दिन पैसा दिलाया घुर में लोग वहां रुख गया अच्छा मेरे घर के जो भी लोग गये थे पैसा ले कर लखनों में रुख गये और यह लोग जी पीएस का जो डिरे हाँ लेकिन हमको निकाना झाली थी यह निकाल लिया जाये तब उसको किया जाय गड़ेंग yaon पुल ने कुछ ने क्या उसके बाद दिछके छलते होब फिर इह परण हो गया अपकर एक हैंड कर पहुंद गए कंदन किस्टन में यहां पर आ अप क्या हुआ गए उसके लग ने यहां से लखनाओ के लिए चले गए परसासम साथ हां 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 दो लखनाओ उपी स्टीएफ ने बहुत मदद किया सुजित पंडेट उसमें आईजी ऑपरेशा आईजी स्टीएफ हां हां तो लेकर के निकलता था परचुनर वाहा तो उस पे नमबर पेड़ था देखे करे लगा के घुम रहा है तो उसके बाद पूरा सब कुछ समझ लिया गया परचासम समझ लिया और दबाओ में डॉक्टर दमपत्ती को निकल वाए लोग और निकल वाने के बाद तब दूसरे दिन इसके अपार्टमेंट में छापरेट हुआ रेड होने पर वहां सब पकड़ा गया और अजया सिंग खुद भाग रहा था पानी टंकी में लुकने छुपने के लिए तेरा मंजिला पर अच्छा लेकिन नहीं छुप पकड़ा गया गया का एक नया सिपाही लड़का था बहुत मेहनत किया था नया लड़का था कि अच्छा कि घ्राइब किया इसने जब आप कमजे में थे तो बात बताता था था ना कि एक साइड वालों कवी किया उसके गुर्गे जो थे छोटे चले वो लोग हम सेकी हम लोग इतना बड़ा-बड़ा परण कि हैं सर्गाटी सर्गाटी कोलकता से इनको किये हैं गरजस्थान में उन हीरा ब्यावसाई को लाए और एक जर्मनी के ब्यावसाई के बेटा को उठाए अच्छा बेंगलोर से कहां से उठा लिया था बहुत लोगों का नाम ले रहा था आपका पहरण जो किये है ना इनका नाम उदर जो सुना होगा लोग ना खलत होई गया होगा तो तो सब को धूमाच निकल गया होगा इतना बड़ा किड्नेप पर है तो चलिए यह तो आपकी मदद से डॉक्टर साथ चूट गए डॉक्ट को जो सिपाही मिले था लड़का मेरे साथ चार साल पांच सल रहा गया था चार साल रहा गया था चार साल रहने के बाद मेरे बारे में जान गया था हम उसके बारे में जान गया थे तो बीगत हमारे बिगत परसों में कुछ दिन पहले पीछे हमारे आइस पी आया थे सतवी पता नहीं उनको कौन किया मेरे सिपाही को उठा करके भागलपूर ट्रास्पर कर दिये अच्छा जब कि उस पे डीजी पी सर का आदेश था आदेश है कि जब तक कि इनको शुरक्षा चाहिए तब तक कि इनको यहीं सिपाही बना रहेगा उसके नाम से चिथी है अच्छा हा लेकिन इन्हों ने कहा कि नहीं हम इस शिपाही जलत है यह तूट साच कुछ कुछ फिर लुख बोले की सार ठीक निवदा हम सिपाही नहीं लेंग लेकिन ठीक से ओलोग रहता नहीं था क्योंकि हम लोग सिविलियन है तो बिलकुल और वह अपने खुद्रा ड्यूटी करने हूं लोग छिख्डारी करते हैं तो हम लोग सुभा से सांब काम है ही इधा उधर जाना है कभी पटना जाना जहाना है कभी इधर जाना है तो जहरक॑न कले अज्ग Therefore आदे रहनों देखर भी अपना सुरक्षा से थे प्रिंजी दिखाई पर ही दिखाई परा उसका है कि चालिस लाग के गाड़ी से जा रहा है तो एक और देदेगा अच्छे करोड रोपया हमको मिल जाएगा हाँ हाँ हमारी गाड़ी पकड़ाया तो गाड़ी भी पकड़ाई आप मिल गई हम लोगों से रिलीज करा लिए आई नोबा किसका था वह प्रचला इनोबा हमको यह नहीं पता चला किसका था उभी नोबा पकड़ा गया है वारा चटी ठाने में या गया में कहीं परशासन के अंदर नहीं है चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद है आप आपने इतनी विस्तार से एक मिनेटर में का और बा हम लोग का अभी तक नहीं मिलना दूहजार पंद्रह से दूहजार एका इस हो गया चलिए आपकी बात हम जुरूर उठाएंगे रवी नजन जी आपने आज इतना विस्तार से बटाया है बिहार के लोगों को बचाया भी है जगाया भी है कि दिखिए कैसे कैसे लोग है बिल्कुल सही बात है चलिए कभी आप पटना आए तो कभी मुलकात हो बहुत बहुत दन्यवाद आपको तो आपने शुना रवी रजन सिंग ने पूरी कहानी जो आपको शुनाई आपको यहांदा आप मी शमज में आई होगी यह भी पुलिस सर्चर्ख होती तो रवी किड्नैपिंग के बाद जब ये पैसे देकर छूट करा गए और जिस तरीके से अजय सिंग का ठिकाना मालूम हो गया था बिहार पुलिस की कोशिस होती तो अजय सिंग को पकरा जा सकता था लेकिन पकरा नहीं किया प्रिणाम ये रहा कि उसने फिर से डॉक्टर गुपता को और शुब्रा गुपता को किड्नैप कर लिया तो सरकार किस तरीके से सोई रहती है यह बात भी आपको समस्वे आती होगी और आपने इस एपिशोर में यह भी समझा कि सरकार ने डॉक्टर पंकज गुपता और सुब्रा गुपता को चुराने के लिए बाद में रविरंजन सिंग के तथ्यों का इस्तेमाल तो कर लिया उनकी मदर तुली सीधे तौपर मदर ली साथ लेकर गये कुछ दिनों तक सुरक्षा भी बहाल रखी लेकिन आजाय सिंग आज भी धमकी दे रहा है और इनकी सुरक्षा बापस कर ले गई तो इस तरीके से क्या संदेश जाता है यह भी समझने की ज़ुरत है तो आज के लिए इतना ही कल आपको बताएंगे एपिसोड नंबर 133 में कि आजाय सिंग की पूरी कहानी क्या है यह कैसे आपके नैपस बन गया तो आज हमें दिजी जाजब और चलते चलते यह अब तक आपने हमारे यूटूब चैनल खबरों के पीछे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिजेगा और इस वीडियो को आप फेश्बुक पेज के मादम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक किजेगा एक अंतिम गुजारिस कि आप मुझे कोई कहानी बताना चाहते हैं कोई सलाह देना चाहते हैं सुझाओ देना चाहते हैं या सीधे तौपर संपर्क करना चाहते हैं तो ग्यानिश्वलाइब संचित में जानकाई दे अपना नंबर भी लिख कर भेज सकते हैं जोरत होने पर हम आपसे बाचित करेंगे आपकी पहचान को हम गोप निये रखते हैं क्योंकि सुत्रों की पहचान सर्बुच प्रायरिटी है मेरी तो आज के लिए मुझे देन इजाज़त बहुत धन्यव करते हैं